तो आज हम लेके आए हैं राइड विद इंजीनियर चैनल में। हम आपको बताएँगे कि एसी कैसे काम करता है, इसके पीछे क्या रीज़न है, कैसे काम करता है, इसके पीछे कैसा क्या सिस्टम होता है जो हमको नहीं दिख रहा होता है, क्या सिस्टम होता है जो हम लोगों को दिख रहा होता है। तो आप ये देख सकते हैं, ये हमारे सामने ये एसी है। ये वही एसी है जो घर के अंदर जो लगा होता है, वो यही वाला पार्ट घर के अंदर लगा होता है। यहाँ से गैस निकलता रहता है ठंडा ठंडा, और उस गैस की वजह से रूम पूरा ठंडा हो जाता है। तो यही एसी है। हम इसके बारे में पूरा इसका वर्किंग जानेंगे, क्या काम करता है, इसके पीछे क्या क्या रीजंस होती हैं, कैसे काम करता है, ये सब हम लोग जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो है, ये आप देख सकते हैं, ये एसी का ग्राफ है, ये एसी का ग्राफ है। इसी पे एसी का जो पीछे का जो मेन जो चीज़ है, जो साइंस है जो एसी का, वो यही है। इसमें क्या होता है कि अपने पास एसी में ये, ये पाइप है, ये पूरा पाइप है, ठीक, ये सब जितना ये सब पाइप है ये। तो इसके अंदर गैस भरा होता है जिसको हम लोग रेफ्रिजरेंट बोलते हैं। इसी रेफ्रिजरेंट की वजह से एसी ठंडा करता है। कैसे करता है? सबसे पहले, सबसे पहले क्या होता है कि हाँ, रेफ्रिजरेंट को हम लोग कंप्रेसर में डाल के कंप्रेस करते हैं। अब कंप्रेसर में डालने से क्या होता है कि कंप्रेसर में डालने के बाद रेफ्रिजरेंट कंप्रेस होता है, उसका प्रेशर बढ़ता है। अब प्रेशर बढ़ने की वजह से उसका टेम्परेचर बढ़ता है। तो अब टेम्परेचर बढ़ जाता है तो इसको क्या करते हैं, यहाँ से लेके जाते हैं, यहाँ एक कंडेंसर होता है। ये कंडेंसर क्या होता है, ये कुछ नहीं होता है, जो हम लोग देखे होंगे कि जब एसी जिस घर में लगा होता है तो उसके घर के बाहर एक डब्बा टाइप का लगा हुआ रहता है। हम आपको दिखा दें इसमें तो ये है, ये, ये आप देख सकते हैं, ये जो चीज़ है ये घर के बाहर आपको दिख जाएगा। जिसके यहाँ भी एसी लगा रहेगा उसके यहाँ ये चीज़ ज़रूर आपको दिख जाएगा। ये जो चीज़ है यही है कंडेंसर। ये क्या करता है, यहाँ से हवा निकलते रहेगा, इसके पीछे अगर आप हाथ लगाइएगा तो आपको गरम-गरम हवा निकलेगा। इसका यही काम है। ये क्या करता है कि जो गैस अभी जो कंप्रेस हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे जो अभी गैस जो कंप्रेस होके जो आया है यहाँ पे, ये हवा मार के पंखी से इसको बाहर बिकते रहेगा। तब क्या होता है कि यहाँ से इसकी वजह से तो यहाँ पे तो प्रेशर इसका हाई हो गया है, ठीक। अब यहाँ पे लेकिन टेम्परेचर घट गया है, हवा निकाल दिया, प्रेशर बढ़ने की वजह से टेम्परेचर भी बढ़ा था, लेकिन अब टेम्परेचर को कम कर दिया तो प्रेशर उतना ही है। अब यहाँ पे आता है तो यहाँ पे एक्सपांसन वाल्व का काम होता है कि वो अचानक से प्रेशर को कम कर देता है। अब जब प्रेशर कम होता है तो अपने आप रेफ्रिजरेंट ठंडा हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे प्रेशर बढ़ा था तो रेफ्रिजरेंट गर्म हो गया था। गर्म होने के बाद हमने क्या किया, इस पर हवा मारा, सब गर्मी उसका बाहर निकाल दिया, तो यहाँ पे नॉर्मल तो हो गया था। अब यहाँ पे हमने क्या किया कि उसका प्रेशर डाउन कर दिया, डाउन किया तो पूरा ठंडा हो गया।
पूरा ठंडा हो गया। वही जो ठंडा जो रेफ्रिजरेंट है उसको यहाँ पे हम लोग लेके गए। ये है इवापोरेटर। ये इवापोरेटर, इवापोरेटर क्या है, यहाँ पे एक पंखा लगा हुआ है। ये क्या करता है कि हवा को खींचता है और इवापोरेटर से पास करता है। अब इवापोरेटर पे ठंडा ठंडा गैस यहाँ पे पूरा भरा हुआ है। अब यहाँ से पास होगा हवा तो हवा भी ठंडा होके आगे जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है चिल एयर। तो हम आपको दिखाते हैं कि ये जो ठंडा एयर है इसको अब एसी में कैसे काम किया जाता है। इतना तो आपको आगे समझ में। अब एसी जो सिस्टम है उसमें कैसे काम किया जाता है, यही सेम काम जो है यही ये फ्रिज में भी होता है। अब एसी में क्या अलग होता है, अब हम आपको ये दिखाते हैं। चलिए, ये अपना एसी का डायग्राम है। देखिए अब यहाँ से वो जो पंखा जो ग्राफ में जो दिख रहा था इवापोरेटर पे जो लगा है, वो यहाँ से यहाँ से हवा खींचता है। यहाँ पे प्यूरीफाई करने के लिए अगर कुछ गंदगी आ रहा है, जो भी आ रहा है, तो हवा को एक रुख दे देता है, ठीक। और यहाँ पे फ़िल्टर, फ़िल्टर में पूरा प्यूरीफाई कर देगा। और ये जो कूलिंग कॉइल है जो यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, ये कूलिंग कॉइल, ये वाला पार्ट, ये वाला जो पार्ट आपको जो दिख रहा है, यही वो पार्ट है जो इवा, जो इवापोरेटर है। यहाँ से अपना गैस ऐसे पास होता है और इसमें पूरा अपना रेफ्रिजरेंट भरा हुआ है। गैस यहाँ से पास होता है, गैस ठंडा हो जाता है। अब गैस ठंडा हो जाता है तो कभी-कभी क्या होता है कि गैस बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है, जो अपना जो एयर है बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है गैस की वजह से। तो यहाँ पे हीटिंग कॉइल लगाया जाता है। ये हीटिंग कॉइल का क्या काम होता है कि वो थोड़ा सा हीट कर देगा ताकि यहाँ पे जो हम लोग को जो एयर जो चाहिए यहाँ पे वो उसी के हिसाब से हो जाए। और यहाँ पे लगा होता है ह्यूमिडिफायर। ये जो पार्ट आपको जो दिख रहा है ये ह्यूमिडिफायर, इसका क्या काम होता है, ह्यूमिडिटी बढ़ाना घटाना इसका काम होता है। जैसे ठंडी के दिन में क्या होता है कि चेहरा फटने लगता है, हाथ वगैरह फटने लगता है, तो वो क्यों होता है, क्योंकि ठंडी के दिन में ह्यूमिडिटी कम हो जाता है, इस वजह से वो फटने लगता है। तो इसमें से आप ये इसका काम क्या होता है, ह्यूमिडिटी बढ़ाना घटाना गर्मी ठंडी के हिसाब से अपना जो भी होता है उसके हिसाब से यहाँ पे करना, ठीक। ये ह्यूमिडिफायर है। और फिर क्या होगा, जब एयर जब यहाँ से गया हीटिंग कॉइल में जितना चाहिए था वो बैलेंस कर लिया, यहाँ पे फ़ैन लगा होता है आगे। अब ये हवा को ऐसे खींचता है ज़ोर से, और जहाँ पे हम लोगों को जैसे अब मान लीजिए रूम है तो रूम में यहाँ पे पूरा फेंकना रहता है, और फिर वही एयर को वापस से यहाँ पे खींच के वापस से डाल देता है और कुछ बाहर से भी एयर ले लेता है। तो अब यही सेम चीज़ है। अब ये जो डायग्राम है ये दिखाया गया है कि कोई बड़ा स्पेस है, जैसे कि थिएटर हो गया या फिर कोई बहुत बड़ा बड़ा जो जगह है जहाँ पे एक दो एसी लगाने से, वो नॉर्मल घर वाले एसी लगाने से कुछ नहीं होगा। ये बड़ा सा एसी दिखाया गया है और ये कंडीशन इस पे से जिसको ठंडा करना है ये दिखाया गया है। तो ये डायग्राम इसका है, लेकिन समझदार इंसान समझ जाएगा। तो राइड विद Engineers चैनल में आप आए हैं तो आपको समझदार बनना पड़ेगा, ठीक। तो चलिए अब हम आगे बताते हैं कि ये वाला जो चीज़ है, ये वाला पार्ट है, ये कौन सा है। ये वाला पार्ट देखिए भैया, ये तो पीछे का पार्ट है, ये तो वही जो पीछे का पार्ट है जो कंडेंसर के पास लगा हुआ है, गरम गरम यहाँ से हवा निकलता है। जो अपना जो ठंडा हवा जो निकलता है वो ये देख सकते हैं, ये एसी का जो ये जो होता है, ये वाला जो घर में जो लगा होता है बाहर, यहाँ से यहाँ से निकलता है, यहाँ से देखिए, यहाँ से ये खुला हुआ है ना, यहाँ से यहाँ से पूरा ठंडा ठंडा हवा निकलता है। यही अपने से यहाँ से यहाँ से हवा चूस लेता है और फिर बाहर से भी कुछ हवा चूसता है और यहाँ से ठंडा ठंडा हवा बिकते रहता है। तो राइड विद Engineers चैनल में है तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अगर समझ में आ गया तो कमेंट करिए और नहीं समझ में आया तो फिर से कमेंट करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों में। तब तक के लिए मिलते रहेंगे।